हाय एवरीवन, आपने महाराष्ट्रियन और पंजाबी बैंगन तो बहुत ही स्वाद लेके खाए होंगे, लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं काठियावाड़ी बैंगन जो बहुत ही स्वादिष्ट बन के रेडी होते हैं। जो बैंगन नहीं भी खाना पसंद करते वो भी बहुत उंगलियाँ चाट चाट के खाते हैं। और बहुत ही आसान सी रेसिपी लेके आई हूँ, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं रेसिपी। दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज चॉप कर लिए हैं, फाइन चॉप करना है, बारीक सा काटना है एकदम। और एक टमाटर लिया, इसको भी चॉप करना है, ग्राइंड नहीं करना है। वन फोर्थ का मूंगफली भुनी हुई ले लिए, इसका पाउडर बना लिया है मैंने। आपको सूखे मसाले लेना है, तीन चम्मच हमने कोरिएंडर पाउडर लिया है, धनिया पाउडर ले लेना है। दो चम्मच हमने रेड चिल्ली पाउडर लिया है, एक चम्मच हमने किचन किंग मसाला लिया है, एक चम्मच हल्दी पाउडर ली है, एक चम्मच सौंफ का पाउडर लिया है, मूंगफली का पाउडर हमने इस टाइम पे मिक्स कर देना है। तीन चम्मच हमने बेसन लेना है, स्वाद अनुसार नमक ले लेना है, एक चम्मच अमचूर पाउडर लेना है, आधा चम्मच हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट ले लेना है। और अभी इस मसाले को अच्छे से हाथों की सहायता से मिक्स कर लेना है। ऐसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए हाथों की सहायता से। और इसके बाद एक चम्मच कसूरी मेथी डालिए, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है हमारे मसालों में से। और अभी हमने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देना है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे हाथों की सहायता से। ये देखिए इस तरह से मिक्स कर देना है। ऑयल हमें कम लगेगा तो हम और डालेंगे इसमें, क्योंकि ऑयल हमने उतना डालना है कि ऐसे मुट्ठी में ये लड्डू बन जाए। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। ये लड्डू बन के रेडी हो रहा है तो इतना ऑयल डालना है हमने, ठीक है। ये देखिए इस तरह से। अब ये मैंने हाफ के जी बैंगन लिया, आधा किलो बैंगन लिए छोटे साइज़ के। और एक बाउल में आप पानी साइड में रख लीजिए। इसको अच्छे से मैंने ऑलरेडी वॉश कर रखा है ताकि हमारे बैंगन अंदर से काले ना पड़े, इसलिए मैं पानी में डाल रही हूँ कट करके। ये देखिए इस तरह से कट कर लेना है। अब हम आधे मसाले को हम अपनी ग्रेवी में डालेंगे, आधे मसाले को हम इसमें भरेंगे। इस तरह से भरना है और मसाले को बिल्कुल अच्छे से भरना है, बिल्कुल जगह ना छोड़ें आप बैंगन में। इस तरह से बिल्कुल टाइट आपने मसाला फिल कर देना है, भर देना है। ये देखिए इस तरह से फुल फिल कर देना है, बिल्कुल जगह ना बचे बैंगन में, अच्छे से फिल करना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से मैंने बिल्कुल अच्छे से दबा दबा करके इसको अच्छे से फिल किया है, भरा है मैंने। इस तरह से थोड़ी सी मेहनत आप भी करिए और इस तरह से भरिए। ये देखिए इस तरह से हम पूरे बैंगन अच्छे से भर लेंगे और इसको मुट्ठी की सहायता से इसको थोड़ा दबा भी दें तो मसाला फिर बाहर नहीं निकलता है। अभी मैंने रिफाइंड ऑयल में बनाया, आप चाहे तो सरसों के ऑयल में भी बना सकते हैं। तो ये ऑयल हमने गरम कर लिया, आधा चम्मच मैंने जीरा डाल दिया है, आधी चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दिया है। जस्ट एक से दो मिनट हम इसको भूनेंगे इस टाइम पे। एक से दो मिनट भून लेना है, ज़्यादा ब्लैक नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है। और एक चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर डाल दिया इस टाइम पे और आधी चम्मच मैंने हींग डाली है। अभी जो हमने प्याज चॉप करके रखे थे, अभी अब हम भूनने देंगे इसको, इस मसाले को अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से भून लेना है, ब्राउन होने देना है मसाले को। ये देखिए ये थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी हमने मसाले में नमक डाल दिया है। हमारा मसाला अच्छे से भून जाए, अच्छे से कलर आ जाए जल्दी से, तो हम इस टाइम पे थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिए हैं। तो बिल्कुल नमक थोड़ा सा ध्यान से डालिए आप, क्योंकि ऑलरेडी हमने मसालों में नमक ऐड कर दिया है। ये देखिए हमारा प्याज जो है अच्छे से भून गया है। अब टमाटर को ऐड कर देंगे और टमाटर को अच्छे से पकने देंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से पकने दीजिए, ऑयल सेपरेट होने दीजिए। ऑयल सेपरेट हो गया मतलब हमारा मसाला अच्छे से पक गया है, भून गया है। ये देखिए तो ऑयल सेपरेट हो गया है इसमें। ये देखिए अब जो हमने हाफ मसाला रखा था, आधा मसाला साइड करके रखा था, उसको मैंने ऐड कर दिया है। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको भी और एक मिनट तक इसको भूनने देंगे। इस तरीके से भूनने दीजिए। ऑयल सेपरेट हो गया इसमें भी, देखिए। और अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, आधा कप हमने पानी ऐड कर देना है इस टाइम पे। ऑयल सेपरेट हो गया, देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून गया है, पानी हमने ऐड कर देना है। अगेन हमें इसमें ऑयल सेपरेट होने देना है। ये देखिए तो हमारा जो मसाला है बहुत अच्छे से भून जाएगा और स्वाद बहुत अच्छा आता है। फिर अगर हमारा मसाला अच्छे से भुना है तो सब्जी का स्वाद बिल्कुल बढ़ के आता है। ये देखिए इस तरह से तो ऑयल सेपरेट हो गया है। फिर से हमारा अच्छा अच्छे से मसाला भून गया है। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है, एकदम शाइनी ग्रेवी लग रही है। तो अब हमने जो बैंगन भर के रखे थे उसको ऐड कर देना है। ये देखिए और अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसे। और अभी इस टाइम पे एक कप पानी और डाल देना है ताकि हमारे जो बैंगन हैं वो अच्छे से पक जाए। इस तरह से अच्छे से पकने देना है। और अभी इस पर एक प्लेट ढकना है, लीड ऐसी ढके ताकि इस तरह से पानी डाल सके। हमारा ऐसा करने से जो मसाला है वो चिपकेगा नहीं, कढ़ाई में जलेगा नहीं। तो हमने ऐसे एक कप पानी भर के रख देना है। तो कोई भी लीड जो भी आप कवर कर रहे हैं वो ऐसी प्लेट टाइप की हो। और इस मसाले को एक बारी मैं बीच में चेक कर रही हूँ, तो इसको अच्छे से चला देना है। और एक बारी बैंगन भी चेक कर लेंगे कि पके हैं या नहीं पके हैं। तो प्लेट आप वही डालें जिसकी किनोर हो और उसमें हम ताकि पानी भर सकें। तो इससे क्या होता है, मसाला हमारा चिपकता नहीं है, जलता नहीं है। और ये पूरी प्रोसेस जो हमारा बैंगन पकने की प्रोसेस होगी वो सिम गैस पे होगी ताकि हमारा मसाला चिपके ना नीचे से। ये देखिए अभी दोबारा मैं चेक कर रही हूँ।
ये देखिए, दोबारा मैं चेक कर रही हूँ। तो ये हमारे जो सब्ज़ी बनने का, जो बैंगन बनने का, पकने का जो टाइम है, पूरा आधा घंटा लगा है मुझे। जो हमारे बैंगन पक जाएँगे, उसको पूरा करने के लिए मुझे आधा घंटा लगा है, क्योंकि सिम गैस पे पकाना है। मसाला हमारा जले ना तो इस चीज़ का भी बिल्कुल ख्याल रखें। प्लेट में पानी भी डाल दें और गैस को सिम भी रखें तो इससे हमारी सब्ज़ी बन के बहुत अच्छी रेडी हो गई है। गैस हमारी सब्ज़ी देख ली कितना अच्छा कलर आ गया है। तो गैस आपको रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हुए हैं। आप चाहे तो चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, चपाती के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही।